प्रिय मित्रों, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल Study with pradeep पे। दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं Upsssc PET exam के रिजल्ट आ चुके हैं, जिसमें आपके अलग-अलग परसेंटाइल अलग-अलग लोगों के आ चुके होंगे। जिस नंबर के हिसाब से जिन्होंने पेपर किया उसके हिसाब से उनके परसेंटाइल के मार्क आपको मिल चुके होंगे। अब बात सबसे बड़ी ये है कि लेखपाल भर्ती परीक्षा जो इस, अ, पूरे पीईटी की सबसे बड़ा केंद्र बना हुआ था, सबसे बड़ी भर्ती परीक्षा होने वाली लेखपाल की, जो लगभग आपके 9000 पद पे होने वाले हैं, घुमा फिरा करके 9000 सीधे सीधे बोल देते हैं, ठीक है। अब ये 9000 भर्ती परीक्षा जो होने वाली, इसी को लेकर के सबसे ज़्यादा उहापोह की स्थिति है। तो इसमें मैं आपको बता दूं लगभग 4 लाख अभ्यर्थी शामिल होंगे। मैं आपको प्रूफ भी दिखाऊंगा। उसके पहले कि आप अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, अपने मित्रों को शेयर कर दीजिए। अगर आप हिंदुस्तान पेपर की बात को सच माने तो हिंदुस्तान पेपर में इस समय आप जाकर के ऐप के माध्यम से हिंदुस्तान पेपर पे जाएंगे, वहाँ पे आप पढ़ेंगे तो वहाँ पे आपको सारी जानकारी मिल जाएगी, जिसमें यह भी बताया गया है कि Upsssc के कैलेंडर के हिसाब से एग्जाम का जो कैलेंडर है उसके हिसाब से आपका पेपर जो है वह पेपर आपका कब होना चाहिए, नवंबर में उसका पेपर होना चाहिए। जो कैलेंडर आया था उस कैलेंडर के हिसाब से आपकी मुख्य परीक्षा लेखपाल की होनी चाहिए। लेकिन मुझे नहीं लगता कि यह पेपर इतना आसानी से हो पाएगा नवंबर में। अगर होगा भी तो नवंबर के लास्ट सप्ताह में होने वाला है, ठीक है। तो ये तो एक अलग मुद्दा है कि लास्ट सप्ताह में आपका पेपर होगा। अब बात करते हैं कितने लोग शामिल होंगे। देखिए, बहुत सारे लोग कह रहे हैं 15% होंगे, कुछ लोग कह रहे हैं 10% होंगे, कुछ लोग कह रहे हैं 20% होंगे, कुछ लोग कह रहे हैं 21% होंगे। ये परसेंट आखिर में किसने निर्धारण किया, अभी तक आयोग कुछ कह नहीं रहा है। पेपर वाले ही ऊपर नीचे लिख रहे हैं और यूट्यूब वाले लिख रहे हैं। और पेपर कई यूट्यूब के ऐसी कटिंग है जो कि उन लोगों ने ऐसे लगा दिया जो आज के बहुत साल पहले का पेपर है, एक साल डेढ़ साल पहले का जब प्रारूप बन रहा था तब की बातें थी। तो उसे लेकर के आप डिप्रेस ना हो, आप अपनी तैयारी करते रहें। चाहे आपका परसेंटाइल 55, 60, 55 जो भी है, अगर आप तैयारी करेंगे तो तैयारी आपको नुकसान नहीं देगा, किसी और की परीक्षा में आपको काम देगा ही, ठीक है। अब बात करते हैं यहाँ पे 4 लाख अभ्यर्थी कैसे शामिल होंगे, मैं आपको दिखाने वाला हूँ। सबसे पहले यहाँ पे देख लेते हैं थोड़ा सा, ये आपका हिंदुस्तान पेपर ऐप पे जाएंगे आप तो हिंदुस्तान का जो न्यूज आता है ऐप उस पर आपको मिल जाएगा, वहाँ पे जाकर के आप पढ़ सकते हैं, ठीक है। तो दिया है उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग Upsssc की ओर से ग्रुप सी के पदों के लिए भर्ती के 24 अगस्त 2021 को आयोजित प्रथम चरण की भर्ती परीक्षा यानी पीईटी का रिजल्ट पिछले सप्ताह जारी हो गया, ठीक है। अब यह सप्ताह जारी हो चुका है, आप इसको जानते हैं। पीईटी रिजल्ट में सफल अभ्यर्थी राज्य सरकार से विभिन्न विभाग-, विभागों में ग्रुप सी के पदों पर होने वाली भर्ती परीक्षाओं के लिए क्वालिफाई हो गए हैं, ठीक। ग्रुप सी भर्ती में प्रत्येक पद के लिए होने वाली मुख्य परीक्षा में भाग लेना होगा, ठीक है। अब जो परीक्षा होगी उसमें भाग लेना होगा। अब कह रहा है यहाँ Upsssc ग्रुप सी की भर्ती में जिन पदों के लिए भर्ती की जानी है उनमें से एक यूपी लेखपाल भर्ती है। Upsssc lekhpal bharti 2021 के तहत कुल सात हज़ार आठ सौ।
बयासी पदों पर योग्य अभ्यर्थियों का चयन किया जाना है। यूपी ट्रिपल एस सी की ओर से जारी परीक्षा कैलेंडर के अनुमान अनुसार लेखपाल भर्ती परीक्षा मुख्य रूप से मुख्य परीक्षा जो है, मुख्य परीक्षा वो आपके कैलेंडर के हिसाब से कब होनी है, नवंबर में होनी है, नवंबर 2021 में आयोजित की जानी है। इस हिसाब से देखा जाए तो अब जल्द ही मुख्य परीक्षा का टाइम टेबल जारी होना चाहिए या जारी हो जाएगा, ठीक है, बहुत जल्द ही होने वाला है। ये भी बात सच है कि आपका यहाँ पे अब यहाँ पर अगर हम ध्यान दें तो देखिए लिखा गया है कि UP triple S C exam calendar दो हज़ार इक्कीस बाईस अगर आप डाउनलोड करना चाहते हैं तो आप वहाँ पे डाउनलोड कर सकते हैं। डाउनलोड करने के लिए वहाँ पे साइट दी गई, ठीक है। यूपी ट्रिपल एस सी लेखपाल भर्ती में कितने अभ्यर्थियों ने पीईटी दिया इसकी जानकारी नहीं मिल पाई, ठीक है। इन्होंने कलेक्ट करने की कोशिश की होगी, जानकारी नहीं मिली होगी, लेकिन अनुमान है कि इन पदों के लिए 4 लाख से ज़्यादा अभ्यर्थी लेखपाल भर्ती में क्वालिफाई हो सकते हैं। ये अखबार की लाइन है, इसमें आप जा करके पेपर पढ़ सकते हैं, आप अपने ऐप डाउनलोड कर सकते हैं, देख सकते हैं या अपने मित्रों से मांग सकते हैं। इसमें कुछ भी छेड़छाड़ नहीं की गई है, मैं वही बात बता रहा हूँ जो कि उसमें लिखा गया। कह रहा है कि इनके लिए 4 लाख से ज़्यादा अभ्यर्थी लेखपाल भर्ती में क्वालिफाई हो सकते हैं। यूपी ट्रिपल एस सी पीईटी परीक्षा 2021 के लिए 20 लाख अभ्यर्थियों ने रजिस्ट्रेशन कराया था, जिसमें से पचासी फीसदी अभ्यर्थी यानी 17 लाख लोगों ने परीक्षा में भाग लिया था। अब बात यह है कि 4 लाख लोग अभ्यर्थी यहाँ पे शामिल हो सकते हैं। मैं बात बता दूं, मैंने बहुत शुरुआत में आपसे बताई थी कि अगर 4 लाख, मैंने कहा था कम से कम 3 लाख जाएंगे, ठीक है, मान लेते हैं 4 लाख। अगर 4 लाख जाते हैं या 4 लाख की जगह पर हम 2 ही लाख मान लेते हैं, तो भी जो 55% से ऊपर है, यानी जिनका नंबर 55 नंबर है, यानी 55 क्वेश्चन जिनका सही है, परसेंटाइल इनका हो जाएगा लगभग 70 प्लस, ठीक है। जो 53 नंबर वाले हैं इनका परसेंटाइल 70 के नियर अबाउट जा रहा है, और 70 से ऊपर वाले सभी लोग ये मान चलें जिनका परसेंटाइल 70 से ऊपर है वो लोग ये मान चलें कि उन्हें मुख्य परीक्षा में शामिल होना है। जब तक आप फॉर्म भर नहीं लेते हैं, फॉर्म में आपका ना ना हो जाए, तब तक आप अपनी तैयारी करते रहें। किसी की बात को ना माने, ना मेरी बात को माने, ना किसी और की बात को माने। आप अपने विवेक से सोचिए, अपने बुद्धि से सोचिए। तो आप अगर डिप्रेस होकर के बैठ जाएंगे, कलम कापी छोड़ देंगे, तो सामने वाला तो आपसे मान लेते हैं जो 90% होगा कहीं ना कहीं आपसे योग्य होगा। तो आप कलम उठाएं, आज से पढ़ना शुरू करें, आरंभ करिए अपने प्रचंड को और लगातार आगे बढ़ते रह जाइए, ठीक है। हो सकता है किसी कारण बस पीटी का एग्जाम आपका खराब भी हो सकता है, हो सकता है आपने बहुत तैयारी की हो इसकी वजह से कम हो गया होगा, किसी मैथ की वजह से, बहुत सारे ऐसे कंडीशन होते हैं, कम ज़्यादा नंबर हो जाते हैं। लेकिन अगर ऐसा हुआ कि आपका पेपर आप उसमें शामिल ही नहीं हो पाएंगे तब तो कोई बात नहीं, लेकिन अगर शामिल हो गए और आपने अभी तैयारी करना बंद कर दिया तो एक हफ्ते में आप कौन सी तैयारी कर लेंगे। इसलिए आप अपनी कलम उठाइए, अपनी तैयारी को जारी रखिए, ठीक है। कहने वालों को कहने दीजिए, जितने लोग, मैं तो कहूँगा जितने लोगों का नंबर 50 नंबर से ऊपर, वो लोग भी अपनी तैयारी को जारी करें और अपनी तैयारी करते रहें। आपको मैं एक छोटा सा साक्ष्य यहाँ पे बताऊँगा। मैं यहाँ पे कटिंग लगाने वाला था लेकिन लगाया नहीं। जब टी टीजीटी का पेपर होने वाला था, मेरी बात को गौर से सुन लीजिएगा, आपके काम की नहीं लेकिन सुन लीजिएगा, आपसे रिलेटेड है, मैं बता रहा हूँ क्यों। टीजीटी पीजीटी का जब पेपर होने वाला था तो इसके मैंने एक हफ्ते पहले वीडियो बनाया और मैंने ये बताया कि आपका पेपर निश्चित समय पे और निश्चित टाइम टेबल के अकॉर्डिंग होने वाला है।
उसके बाद बहुत सारे ऐसे चैनल थे जिस चैनल से ये बात कही गई कि आपके पेपर पे स्टे लग गया है और आपका पेपर नहीं हो पाएगा। आप में से, आपके परिवारजन में से, आपके मित्रों में से बहुत सारे ऐसे मित्र थे जिन्होंने अंतिम सप्ताह में 10 दिन 15 दिन अपनी पढ़ाई को ब्रेक कर दिया, ये सोच करके कि पेपर एक महीने बाद होगा, और इन्हीं यूट्यूबर्स के कहने से या इन्हीं लोगों के तथाकथित मैसेजों के आधार पे हुआ क्या कि 10 दिन उनकी पढ़ाई बाधित होने से वो कहीं और अपना फोकस हो गए और जिससे लाभ लेकर के कोई दूसरा चला गया। अगर उस 10 दिन में रिवीजन करते तो शायद उनका स्कोर 2 4 1 2 नंबर से जो पीछे हुआ है उसी नंबर से उनका सिलेक्शन हो जाता। कहने का सीधा सा तात्पर्य था, मैं बहुत ज़्यादा इस सब चीज़ों पे वीडियो नहीं बनाता, मैंने सीधे सीधे आपसे बताया कि आप अपनी तैयारी जारी रखें। सपोर्ट डेट कि आपको लेखपाल में मौका नहीं मिलेगा तो बहुत सारी ऐसी भर्ती परीक्षाएं होती हैं जिसमें आपको उसका मौका मिलेगा और ज्ञान कहीं व्यर्थ नहीं जाएगा। जो आप अध्ययन करेंगे वो अध्ययन आपके लिए हितकर ही होगा। तो आप जितने लोग 50 नंबर से 50 क्वेश्चन से ऊपर किए हैं सही है, वो अपनी तैयारी जारी रखें और तब तक जारी रखें जब तक कि आपको आयोग ये ना कह दे कि आप अयोग्य हैं, तब तक आप अपने आप को योग्य मानिए। बात वही है, उसी मुकदमा की तरह है जैसे कि एक अपराधी को पता है कि हमने अपराध किया है, लेकिन जब तक जज उसे फैसला नहीं देता तब तक उसे अभियुक्त ही कहा जाता, उसे ये अपराधी कोई नहीं कहता। उसी तरह से आपका नंबर कम है, ज़्यादा है या आप क्वालिफाई करेंगे नहीं करेंगे, इसका निर्धारण आयोग करेगा, कोई यूट्यूबर नहीं करेगा और कोई दैनिक अखबार नहीं करेगा। मैं मानता हूँ कुछ लोगों की बात बुरी लग रही हो, लेकिन ये बात सच भी है कि कोई निर्धारण आपकी योग्यता और अयोग्यता का नहीं कर सकता, इसलिए आप अपनी तैयारी जारी रखें। आपकी मार्कशीट आयोग के द्वारा आएगी और आयोग जो कहेगा वही बात मान्य होगी, ना तो मेरी और ना ही किसी यूट्यूब की बात मान्य होगी। क्लियर है? मुझे लगता है कि आप इस बात को समझ गए होंगे। अगर समझ गए होंगे तो आज से अपनी कलम कापी उठाइए, अपनी तैयारी जारी रखिए, अपने मित्रों को जरूर शेयर करिएगा अगर वो पढ़ाई छोड़ दिए हों और ये सोच करके एक नंबर कम है यार मेरा क्या होगा, तो उनसे भी कहिए तैयारी करें। फिर हम लोग मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। जय हिंद।